Hi welcome to my channel. इस video में सॉल्व करेंगे question number one, express each of the following decimals in the form P by Q. तो यहाँ पर पहला क्वेश्चन है आपका 0.39, आपको कन्वर्ट करना है इसको डेस इस फॉर्म में, पी बाई क्यू के फॉर्म में। तो ये रेकरिंग डेसिमल नहीं है, ये टर्मिनेटेड मतलब टर्मिनेटिंग डेसिमल है। तो इसमें सिंपली करना क्या होगा कि डेसिमल के बाद जितने भी डेसिमल के बाद जितने भी डिजिट्स आ रहे हैं, तो यहाँ पर देखिए डेसिमल के बाद थ्री नाइन आ रहा है, मतलब दो डिजिट्स हैं, तो बस इसमें मल्टीप्लाई कर देना है हंड्रेड से, मतलब जितने डेसिमल के बाद डिजिट्स आएंगे उतने जीरोज वाले नंबर से हम मल्टीप्लाई कर देंगे, तो डिवाइड भी करना पड़ेगा, तो फाइनली में मिल जाएगा थर्टी नाइन अपान हंड्रेड। देखिए ये पी बाई क्यू के फॉर्म में आ चुका है, लेकिन अभी यहाँ पर चेक करेंगे कि इसमें कुछ कॉमन फैक्टर है क्या, मतलब कि इसको हमें स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखना होगा। थर्टी नाइन अपान हंड्रेड जो है बिल्कुल ही स्टैंडर्ड फॉर्म में है, क्योंकि इसमें कॉमन फैक्टर कुछ भी नहीं है। तो आपका जो है यही हो गया आंसर फर्स्ट का। चलिए वन बाई वन सॉल्व करते हैं। तो सेकंड क्या है, zero point seven five zero. तो यहाँ पर देखिए डेसिमल के बाद डेसिमल के राइट साइड में थ्री डिजिट्स हैं, तो यहाँ पर मल्टीप्लाई करना पड़ेगा वन थाउजेंड से, तो डिवाइड भी करना होगा वन थाउजेंड से। तो फाइनली यहाँ पर जब मल्टीप्लाई करेंगे वन थाउजेंड से तो मिल जाएगा seven five zero whole upon one thousand, और यहाँ पे जीरो जीरो कैंसिल हो जाएगा। और सेवेंटी फाइव और हंड्रेड में भी कुछ कॉमन फैक्टर है, तो ट्वेंटी फाइव से करा लेते हैं। ट्वेंटी फाइव थ्री जा क्या होता है, सेवेंटी फाइव होता है, और ट्वेंटी फाइव फोर जा होता है हंड्रेड, मीन्स थ्री अपान फोर हो जाएगा। तो ये थ्री अपान फोर जो है स्टैंडर्ड फॉर्म है, सो आपका आंसर यही होगा। थर्ड कर लेते हैं, यहाँ पर टू पॉइंट वन फाइव है, डेसिमल के बाद टू डिजिट्स हैं वन फाइव, सो मल्टीप्लाई करेंगे टू पॉइंट वन फाइव में हंड्रेड से और डिवाइड भी कर देंगे हंड्रेड से, तो हमारा ये आ जाएगा टू वन फाइव होल अपान ये हो जाएगा हंड्रेड। अब यहाँ पर हम कॉमन फैक्टर कैंसिल आउट करेंगे तो फाइव से कैंसिल आउट हो जाएगा बिल्कुल, तो फाइव फोर जा ट्वेंटी एंड फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फाइव टू जा टेन, ट्वेंटी हो जाएगा, तो ये आ जाएगा फोर्टी थ्री अपान ट्वेंटी। तो ये हो गया आपका स्टैंडर्ड फॉर्म, यही हो गया आंसर आपका। अब चलते हैं fourth part. Fourth one is seven point zero one zero. तो देखिए डेसिमल के राइट साइड में क्या है, थ्री डिजिट्स हैं, तो आपको यहाँ पे मल्टीप्लाई करना होगा डेसिमल को हटाने के लिए वन थाउजेंड से, सॉरी वन थाउज़ेंड से, और डिवाइड भी करना होगा वन थाउज़ेंड से, ठीक है। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, ऊपर डेसिमल हट जाएगा यहाँ पर, तो मिलेगा आपको जी seven zero one zero upon one thousand. तो यहाँ पर ऊपर नीचे से हम जीरोज कैंसिल आउट कर सकते हैं यहाँ पर। तो अब ये बन चुका है स्टैंडर्ड फॉर्म हमारा seven hundred one upon one hundred. ये आपका हो गया क्या आंसर हो गया। And the next one, the last, sorry last one नहीं है ये, nine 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 point nine zero. तो इसको कन्वर्ट करने के लिए क्या करना पड़ेगा, ठीक वही चीज़ जो हम सोच रहे हैं, तो नाइन पॉइंट नाइन जीरो में मल्टीप्लाई करना पड़ेगा हंड्रेड से और डिवाइड कर देंगे हंड्रेड से, क्योंकि टू डिजिट्स हैं डेसिमल के बाद। तो यहाँ पे आ जाएगा nine nine zero whole upon one hundred, एक जीरो कैंसिल आउट हो जाएगा, यहाँ मिल जाएगा आपको ninety nine upon ten, and this is the standard form. So आपका आंसर यही हो जाएगा। Now the last one, one point triple zero one. तो यहाँ पे क्या करना होगा, देखिए डेसिमल के राइट साइड में फोर डिजिट्स हैं, तो हमें फोर डिजिट वाले नंबर से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो यहाँ पे हो जाएगा देखिए zero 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 one, multiply करना होगा हमें टेन थाउजेंड से, ओके, और तो डिवाइड भी करना पड़ेगा हमें टेन थाउजेंड से। यहाँ मल्टीप्लाई करेंगे तो डेसिमल आपका पूरी तरह से राइट साइड में चला जाएगा फोर प्लेसेस, इतना आ जाएगा whole upon this ten thousand. So ten thousand one upon ten thousand, so this is in standard form. तो यही आपका क्या हो गया आंसर। तो मतलब ये बहुत सिंपल था, केवल इसमें जो है टर्मिनेटिंग डेसिमल दिया हुआ था, तो टर्मिनेटिंग डेसिमल को कन्वर्ट करने के लिए पी बाई क्यू के फॉर्म में सिंपली हम ऐसे ही करते हैं। Okay, thank you so much for watching, bye.